Unlock your success with Learn and Grow Better channel. Hello my dear students, welcome back to our channel. Kindly show your love, please like, share and subscribe the channel. Don't forget to hit the bell icon so that you never miss any video. Let's get started. Topic for today's class is adaptations in red-eyed frog. इससे प्रीवियस वीडियो में मैंने आपको अडेप्टेशन के बारे में समझाया था। देन हमने कुछ फीचर्स पढ़े थे ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट के बारे में। अगर अभी तक आपने उन वीडियोस को चेकआउट नहीं किया तो जल्दी से जाइए channel पर, आपको प्लेलिस्ट मिल जाएगी, सभी वीडियोस को देखिए और अगर आपको कोई भी डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए। तो रेड आई फ्रॉग ये वन ऑफ द एनिमल है जो ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट में रहता है, क्योंकि ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट का जो क्लाइमेट है वो मोस्ट ऑफ द हैबिटेशन के हैबिटेशंस के लिए बहुत ही ज़्यादा सूटेबल है, जिस वजह से एनिमल्स जो हैं एक दूसरे से सर्वाइवल के लिए, food के लिए कम्पीट करते हैं। अब रेड आई फ्रॉग में ऐसे क्या-क्या फीचर्स हैं जिसकी वजह से वो इतने ज़्यादा डेंस फॉरेस्ट में, इतनी ज़्यादा पॉपुलेटेड रीजन में सर्वाइव कर पा रहे हैं, वो हम वीडियो के थ्रू समझेंगे। So are you ready to go? Let's get started. जैसा कि आप स्लाइड में देख पा रहे हो, यही है रेड आइड फ्रॉग। इसकी जो आईज है वो रेड कलर की होती है। अब और क्या-क्या स्पेशल फीचर्स है रेड कलर की आईज, क्या इसका वन ऑफ द फीचर है, वन ऑफ द अडेप्टेशन है, ये भी हम अपनी वीडियो के थ्रू देखेंगे। रेड आई फ्रॉग जो है वो ट्रीज पर रहते हैं, ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट के ट्रीज पर वो रहते हैं। They have sticky pads on their feet that help them to climb tree. वो इजीली ट्रीज पर चल सकते हैं because they have a sticky pads on their feet. वो बहुत इजीली क्लाइंब कर सकते हैं ट्रीज पर, एक ट्री से दूसरे ट्री पर मूव कर सकते हैं। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। These are the adaptations of red eyed frog. आपको कुछ अडेप्टेशन लर्न करनी है बिकॉज ये सब जो है क्वेश्चंस पूछे जाते हैं इस Chapter से। It does not live in water, water में नहीं रह सकते। And has a green back and creamy underside. इनकी जो बैक है वो ग्रीन कलर की होती है और इनका जो निचला हिस्सा है बॉडी का वो कैसा होता है, अंडर साइड जो पोर्शन है वो क्रीमी कलर का होता है, क्रीम कलर का। It has big and bulging bright red eyes. इनकी बहुत ही बड़ी-बड़ी आंखें होती है जो अंदर की ओर बल्ज होती है एक तरह से, और ब्राइट रेड कलर की आंखें होती हैं। It sleeps during the day. During day time वो स्लीप करते हैं और नाइट टाइम पर वो एक्टिव रहते हैं अपने इंसेक्ट्स वगैरह को कैच करने के लिए, क्योंकि पेड़ों पर जो है वो इंसेक्ट्स के ऊपर ही फीड करते हैं। ध्यान रखना है, रेड आई फ्रॉग जो है वो पेड़ों पर रहते हैं। मोस्ट प्रोबेबली आपने जितनी बार भी देखा होगा टीवी वगैरह में, डिस्कवरी चैनल्स में, तो आपने फ्रॉग वगैरह को जनरली वाटर में ही देखा होगा, बट ध्यान रखना है it does not live in water, they live on trees.
The bulging eye of frog protected from its predator. अब देखो ज़रा, जो रेड आई फ्रॉग का जो रेड आईज है वो उन्हें प्रिडेटर से बचाते हैं। प्रिडेटर यानी कि जो उनका शिकार करते हैं, तो उनका शिकार करने में उनकी जो आँखें हैं उनको एक तरह से एज अ सेवियर पॉइंट की तरह है, उन्हें बचाती हैं। क्यों? क्योंकि रेड आई फ्रॉग जब अपनी आईज ओपन करते हैं तो उनका जो ब्राइट रेड कलर है वो डरा देता है सामने वाले को, यानी कि उसके प्रिडेटर को वो डरा सकता है, जिसकी वजह से उनको कुछ सेकंड्स मिल जाते हैं एक जगह से दूसरी जगह मूव करने के लिए, अपनी एक सेफ प्लेस पर जाने के लिए। आई होप आपको ये पॉइंट क्लियर होगा। डायरेक्ट ये क्वेश्चन आ सकता है, the bulging eye of frog protected from its predator how. तो बेसिकली वो जो रेड कलर है वो बहुत ही ज़्यादा ब्राइट होता है और जब वो सडन ओपन करते हैं अपनी आईज को तो क्या होता है, उनका प्रेडेटर उनसे एक कुछ सेकंड के लिए डर जाता है, जिसकी वजह से वो एक प्लेस से दूसरे प्लेस यानी कि अपनी सेफर प्लेस पर मूव कर जाते हैं। The next point is the green colour of the frog help it to hide within the green leaves of tree and help it to protect from predators. तो जो उनका ग्रीन कलर होता है वो लीव्स के ग्रीन कलर, ग्रीनरी के ग्रीन कलर के साथ क्या हो जाता है, एक तरह से सराउंडिंग के साथ मैच करता है, जिसकी वजह से वो अपने आप को हाइड कर पाते हैं। जैसे कि हाइड करने की वजह से क्या होता है, वो अपने आप को प्रेडेटर से बचा पा रहे हैं और बहुत ईजिली अपने प्रे को भी कैच कर पाते हैं, क्योंकि उनका रंग जो है, उनकी बॉडी का जो कलर है वो नेचर के कलर के साथ मर्ज हो जाता है। Till then, take care. Thanks for watching and please subscribe the channel. Don't forget to hit the bell icon.